दोस्तों, साल 2024 का पहला चंद्र ग्रहण 25 मार्च होली 2024 दिन सोमवार को पूर्णिमा के दिन लगेगा। चार राशि वालों की लगेंगी लॉटरी, चार राशि वालों की पलटती किस्मत और चार राशि वालों को होगा भयंकर नुकसान। उसको आज की इस वीडियो में हम आपको 25 मार्च दिन सोमवार को होली 2024 को पूर्णिमा के दिन लगने वाले चंद्र ग्रहण साल 2024 के पहले चंद्र ग्रहण के बारे में संपूर्ण और सटीक जानकारी देने वाले हैं कि यह चंद्र ग्रहण सभी 12 राशियों पर अपना किस प्रकार प्रभाव डालने वाला है। वैसे आपको बता दें कि यह चंद्र ग्रहण के प्रभाव से सभी 12 राशियां प्रभावित होने वाली है। सभी 12 राशियों पर यह चंद्र ग्रहण अपना अलग अलग प्रभाव डालेगा, परंतु कौन कौन सी खुश नसीब और भाग्यशाली राशियां हैं जिन पर यह चंद्र ग्रहण अपना शुभ प्रभाव डालेगा और साथ ही साथ किन राशियों पर यह चंद्र ग्रहण अपना अशुभ प्रभाव डालेगा, इस वीडियो में हम आपको संपूर्ण सटीक जानकारी देंगे सभी बारह राशियों के बारे में। साथ ही 25 मार्च होली 2024 दिन सोमवार को पूर्णिमा के दिन लगने वाला साल 2024 का पहला चंद्र ग्रहण भारत में दिखाई देगा या नहीं, भारत में दिखाई देगा तो कहां कहां दिखाई देगा, कब दिखाई देगा, सूतक काल का सही समय सूतक काल से के समय तक रहेगा और साथ ही साथ चंद्र ग्रहण के समय से के समय तक लगेगा। चंद्र ग्रहण कितने समय तक लगेगा, गर्भवती महिलाओं से जुड़ी कुछ महत्वपूर्ण और विशेष जानकारी देंगे और चंद्र ग्रहण के दौरान क्या करना चाहिए, क्या नहीं करना चाहिए, क्या खाना चाहिए, क्या नहीं, कौन कौन से उपाय करने चाहिए, कौन कौन सी सावधानियां बरतनी चाहिए। इस वीडियो के माध्यम से हम आपको 25 मार्च को लगने वाले साल 2024 के होली पर पहला चंद्र ग्रहण के बारे में संपूर्ण और बिल्कुल सटीक जानकारी देने वाले हैं। जी हां दोस्तों, यह वीडियो आपके लिए बहुत ही महत्वपूर्ण और बहुत ही फायदेमंद वीडियो होगी। पूरा वीडियो देखें, बिल्कुल भी इस वीडियो को आप स्किप न करें। यह वीडियो आपके लिए अत्यंत लाभकारी और बहुत ही महत्वपूर्ण वीडियो साबित हो सकती है। वीडियो शुरू करें सबसे पहले तो आपसे रिक्वेस्ट करते हैं कि भगवान भोलेनाथ जी का नाम लेकर वीडियो को लाइक कर दीजिए और सच्चे दिल से कमेंट बॉक्स में जय भोलेनाथ अवश्य लिखें, जिससे भगवान भोलेनाथ आपकी समस्त मनोकामनाएं पूर्ण करें और चंद्र ग्रहण का कोई भी अशुभ प्रभाव आपके और आपके परिवार के ऊपर ना पड़े। और ज्यादा से ज्यादा वीडियो को शेयर जरूर करना, जिससे कि और लोग भी इस वीडियो के माध्यम से सही जानकारी प्राप्त कर सके। दोस्तों, आपको बता दें कि चंद्र ग्रहण को ज्योतिष शास्त्र में एक महत्वपूर्ण घटना माना गया है, जिसका सभी बारह राशियों पर प्रभाव पड़ता है।
साल का पहला चंद्र ग्रहण जो 25 मार्च 2024 दिन सोमवार को होली पूर्णिमा के दिन लगने जा रहा है, आपको बताना चाहेंगे कि यह चंद्र ग्रहण कन्या राशि में लग नहीं रहा है, क्योंकि इस दिन चंद्रमा कन्या राशि में विराजमान रहेगा। इस चंद्र ग्रहण के प्रभाव से सभी बारह राशियाँ प्रभावित होने वाली है। जी हाँ दोस्तों, इस चंद्र ग्रहण के प्रभाव से कुछ राशियों को तो जबरदस्त लाभ मिलने वाला है। दोस्तों, आपको बता दें, साल का पहला यानी कि दूसरा चंद्र ग्रहण 25 मार्च 2024 दिन सोमवार को होली पूर्णिमा के दिन लगेगा। साल के पहले चंद्र ग्रहण को भारत में नहीं देखा जा सकता है। चंद्र ग्रहण 25 मार्च को लगने वाला होली चंद्र ग्रहण भारत में दिखाई नहीं देगा। इसके अलावा यह चंद्र ग्रहण अटलांटिक महासागर, हिंद महासागर, पश्चिमी और दक्षिणी प्रशांत महासागर और अफ्रीका, यूरोप, एशिया, ऑस्ट्रेलिया, दक्षिण अमेरिका के पूर्वी उत्तर भाग में दिखेगा। ये चंद्र ग्रहण अश्विनी नक्षत्र और कन्या राशि में लगेगा। आप जानते हैं कि वह 25 मार्च की सुबह 10:35 ई से आरंभ हो जाएगा और दोपहर तीन बजकर एक मिनट पर खत्म होगा। सूतक काल के नियमों का पालन करें। साथ ही साथ ग्रहण काल के दौरान गर्भवती महिलाओं को क्या-क्या सावधानी बरतनी चाहिए, आइए जानते हैं गर्भवती महिलाएं चंद्र ग्रहण के दौरान क्या करें। गर्भवती महिलाओं को ग्रहण काल के दौरान घर के अंदर रहना चाहिए। गर्भवती महिलाओं को चंद्र ग्रहण के दौरान जागते रहना चाहिए और पूजा पाठ या मंत्रों का जाप करते रहना चाहिए। ग्रहण समाप्त होने के बाद चंद्र ग्रहण के दुष्प्रभावों से बचने के लिए उन्हें स्नान अवश्य करना चाहिए। घर के उधर के किरणों से बचने के लिए खिड़कियों को मोटे पर्दे से ढकना सुनिश्चित करें और साथ ही साथ गर्भवती महिलाएं ग्रहण काल के दौरान क्या ना करें। गर्भवती महिलाओं को चंद्र ग्रहण के दौरान भोजन नहीं करना चाहिए क्योंकि यह वर्जित माना जाता है। हालांकि भोजन करने से पहले वह एक काम कर सकती है कि जो भी आ भोजन करें उसमें एक तुलसी का पत्ता डालें या नहीं। तुलसी का आपको पत्ता चंद्र ग्रहण से पहले ही तोड़कर रख लेना है। जो भी खाना बनाएं उसमें आपको तुलसी का पत्ता डाल देना है, फिर आप भोजन ग्रहण करें। ऐसा करने से चंद्र ग्रहण का कोई भी अशुभ प्रभाव आपके ऊपर और आपके शिशु के ऊपर नहीं पड़ेगा। हालांकि गर्भवती महिलाओं को अपने बच्चे के स्वास्थ्य को लेकर ग्रहण काल के दौरान भोजन जरूर करना चाहिए, बशर्ते आपको अपने खाने वाले भोजन में तुलसी का पत्ता डाल लेना है और ग्रहण काल के दौरान आप भगवान शिव के मंत्रों का जाप करें। निरंतर महामृत्युंजय मंत्र का जाप करते रहें।
भगवान विष्णु जी के मंत्रों का जाप करते रहें, इससे आपके और आपके शिशु के ऊपर चंद्र ग्रहण का कोई भी अशुभ प्रभाव नहीं पड़ेगा। साथ ही साथ आपको तेज धार वाली वस्तुएं जैसी कैंची, चाकू, पेन आदि के उपयोग से बचना चाहिए, इससे जन्म दोष हो सकता है और आपके शिशु पर इसका नकारात्मक प्रभाव पड़ सकता है। ध्यान रखें कि ग्रहण काल के दौरान कोई भी धारदार वस्तुएं, कोई भी नुकीली चीज आप न छुए, इससे बचे। दोस्तों, आप बात कर लेते हैं सभी 12 राशियों के बारे में विस्तार पूर्वक की 25 मार्च 2024 दिन सोमवार को होली पूर्णिमा के दिन लगने वाला साल 2024 का पहला चंद्र ग्रहण सभी 12 राशियों पर किस प्रकार प्रभाव डालने वाला है। इन सभी 12 राशियों में से जो पहली राष्ट्रीय है वह राशि है मेष राशि। जादू यह चंद्र ग्रहण आपके लिए थोड़ी परेशानी वाले संकेत दे रहा है। अपनी परेशानियों की वजह से गुस्सा दिखाने की जगह आप शांत रहे। स्वास्थ्य के हिसाब से थोड़ा मुश्किल वाला समय रहेगा, इसलिए सेहत का ध्यान रखना आपके लिए जरूरी है। धन लाभ के लिए यह समय आपके लिए अत्यंत शुभ संकेत दे रहा है। धन लाभ आपको हो सकता है। परिवार में खुशनुमा रहेगा। चंद्र ग्रहण के दौरान मंत्र जप करना आपके लिए शुभ रहेगा। आप इस समय में ओम हनुमंत ईश्वर मनोकामना आपकी पूर्ण होने के भी संकेत मिल रहे हैं। लायक जीवन में थोड़ी शांति हो सकती है, लेकिन वित्तीय लाभ के लिए समय आपके लिए अत्यंत क्या रहेगा। संयम बनाए रखें और किसी को भी कठोर शब्द न बोले। पार्टनर की सेहत का विशेष ध्यान रखें, जहां तक संभव हो सके अपने स्वास्थ्य का भी ध्यान रखें और बेफिजूल के खर्चों से बचें। याद उसको इस लिस्ट में जो अगली राशि है वे राशि है मिथुन राशि। या दोस्तों, मिथुन राशि वालों को बता दें कि यह ग्रहण आपके लिए शुभ संकेत लेकर आ रहा है, इसलिए इस राशि के लोगों की खर्च में थोड़ी कटौती रहेंगी। शत्रु पर विजय प्राप्त करेंगे और परिश्रम अधिक करना पड़ेगा, किंतु सफलता आपको अवश्य प्राप्त होगी। जहां तक हो सके तर्क वितर्क से बचे। धन लाभ होने की आपके लिए योग बन रहे हैं। कार्यों में सफलता हासिल करेगी। वाद विवाद से दूर आपको रहना होगा, यह आपके लिए फायदेमंद रहेगा। राशि है वे राशि है कर्क राशि। इस समय में आप अधिक आध्यात्मिक हो जाएंगे। ईश्वर भक्ति की ओर और और अधिक ध्यान केंद्रित करेंगे और मानसिक तनाव से बचेंगे। नौकरी या व्यापार में अच्छे परिणाम आपको मिलने के संकेत हैं। चिकित्सा मुद्दे के लिए सचेत रहने की आपको आवश्यकता है। धन लाभ होगा। अगर आप ओम शब्द का उच्चारण करते हैं तो आपका मन शांत रहेगा, या तो उसे इस लिस्ट में।
राशि है वे राशि है सिंह राशि। रिश्तों के लिए समय बहुत ही अच्छा है, व्यापार में सफलता मिलने के संकेत है और मामूली आर्थिक नुकसान के साथ वित्तीय और खर्च होने के संकेत हैं। नौकरी के लिए प्रयासरत है तो उसमें आपको अवश्य ही सफलता मिलेगी, परिवार में सहयोग मिलेगा और आर्थिक रूप से सफलता मिलेगी। ग्रहण अच्छे प्रभाव आपके लिए सिंह राशि वालों लेकर आया है। व्यापार में लाभ होगा, परिवार के सदस्यों का आप ध्यान रखें, कार्यों में सफलता हासिल करेंगे। भगवान का अधिक से अधिक ध्यान करने से आपको लाभ मिलेगा। इस लिस्ट में जो अगली राशि है वह राशि है कन्या राशि का। कन्या राशि वालों को बता दें कि नौकरी में वृद्धि और स्थिरता आप प्राप्त कर सकते हैं, साथ ही साथ आपका भाग्य और आर्थिक लाभ मजबूत होगा। जल्दबाजी में किए गए फैसलों से बचें और अपने आसपास के लोगों के साथ धैर्य रखें। इस राशि के लोगों को परिश्रम अधिक करना पड़े किंतु आमदनी कम रहेगी। व्यर्थ के खर्च करने से बचे, आर्थिक पक्ष मजबूत होगा। नौकरी और व्यापार में तरक्की के योग भी बन रहे हैं, में आपको सफलता मिलेगी। दोस्तों, इस लिस्ट में जो अगली राशि है वह है तुला राशि। तुला राशि वालों को बता दें कि इस चंद्र ग्रहण के प्रभाव से आपको धन प्राप्ति के संग के मिल रहे हैं, इसलिए वे फजूल के खर्चों से आप बचे। स्वास्थ्य के क्षेत्र में हल्के फुल्के उतार चढ़ाव आपके के लिए संभव है, किंतु कोई बड़ी बीमारी होने का कोई भी संकेत नहीं है। साथ साथ घर परिवार में खुशनुमा माहौल रहेगा। स्वास्थ्य का विशेष रूप से ध्यान रखें और पार्टनर की सेहत के प्रति भी आप थोड़ा सचेत रहें। दोस्तों, इस लिस्ट में जो अगली राशि है वह है वृश्चिक राशि। वृश्चिक राशि वालों को बता दें अपने स्वास्थ्य और मानसिक तनाव का आप ध्यान रखें। जीवन साथी के साथ वाद विवाद और मतभेद होने के संकेत हैं, आर्थिक नुकसान होने के भी संकेत मिल रहे हैं, इसलिए फिजूल के खर्चों को आप नियंत्रित करें। इस वर्ग की भक्ति में लीन होने की कोशिश करें, सफलता आपको अवश्य मिलेगी। इस दौरान आपके कार्य में बाधाएं उत्पन्न होंगी, कैरियर में मुश्किलों का आपको सामना करना पड़ेगा, वाद विवाद में फंस सकते हैं, सावधान रहें। माता पिता की सेहत बिगड़ सकती है, इसलिए माता पिता की सेहत के प्रति थोड़ा सचेत रहें। यह राशि है। दोस्तों, इस लिस्ट में जो अगली राशि है वह राशि है धनु राशि। धनु राशि वालों को बता दें वाद विवाद से इस समय आपको बचना होगा और वाणी पर आपको नियंत्रण रखना होगा। खर्चों पर नियंत्रण रखने की आवश्यकता है। आर्थिक नुकसान होने के संकेत मिल रहे हैं, शत्रुओं पर विजय प्राप्त होगी और स्वास्थ्य लाभ होगा।
जब दोस्तों में जो अगली राशि है वह राशि है मकर राशि। मकर राशि वालों को बता दें, अनपेक्षित प्रेम का संचार होगा। आर्थिक लाभ के लिए भी आपके लिए समय अच्छा है। पार्टनर के साथ संबंध अच्छे रहेंगे। धैर्य रखें और ध्यान रखें, संतान के सुख की प्राप्ति होगी। विद्या अध्ययन कर रहे लोगों को विद्या के क्षेत्र में सफलता प्राप्त होगी। आर्थिक स्थिति में सुधार आएगा। नौकरी और व्यापार में सफलता हासिल करेंगे। स्वास्थ्य संबंधित परेशानियां दूर होंगी। इस दौरान आर्थिक पक्ष आपके लिए मजबूत बनेगा। कार्यक्षेत्र में आपकी प्रशंसा होगी। व्यापार में तरक्की मिलेगी। नई नई योजनाएं बनाएंगे जिसमें आपको सफलता अवश्य ही प्राप्त होगी। दोस्तों, इस लिस्ट में जो अगली राशि है वह राशि है वह राशि है कुंभ राशि। दोस्तों, कुंभ राशि वाले लोगों के लिए बता दें, यह चंद्र ग्रहण आपके लिए थोड़ा कष्टप्रद साबित हो सकता है। बिजनेस में हानि हो सकती है। कोई भी काम समझदारी से करें। वाहन को सावधानी से चलाएं। सिरदर्द से परेशानी हो सकती है। कष्ट मिलने के संकेत मिल रहे हैं। साथ ही थोड़े शुभ संकेत भी आपके लिए मिल सकते हैं, जैसे भूमि वाहन में लाभ मिलेगा। व्यापार में उतार चढ़ाव बना रहेगा। यह समय आपके लिए बहुत ही अच्छा नहीं है, इसलिए स्थल पर थोड़ा आप सामंजस्य बनाकर रखें। अपने और अपने परिवार के अन्य सदस्यों के स्वास्थ्य का ध्यान रखें। ग्रहण के दुष्प्रभाव से बचने के लिए आप भगवान बजरंगबली जी का ध्यान करें। भगवान बजरंगबली जी के मंत्रों का जाप करें। दूसरे इस लिस्ट में जो आखिरी राष्ट्रीय है वह राशि है मीन राशि। जी हाँ दोस्तों, मीन राशि वालों को बता दें, बच्चे के स्वास्थ्य के लिए आपको अधिक देखभाल करने की आवश्यकता है। वाद विवाद से बचें और गलतफहमी को दूर करने के लिए संवाद करने का प्रयास करें।